Hey everybody, I am Doctor Gargi Singh, your biology educator. और कल ही मैंने आपके साथ एक वीडियो शेयर करा था जिसमें मैंने आपको बताए थे 50 ऐसे टॉपिक्स जहां से क्वेश्चन आते ही आते हैं, जो बहुत ज़्यादा रिपीटेड टॉपिक्स हैं आपके। एंड uh, फिर मैंने सोचा कि क्यों ना ऐसा करा जाए कि इन्हीं टॉपिक्स में से कुछ टॉपिक लेके मैं आपके साथ डिस्कस कर लूँ, छोटे-छोटे वीडियो बनाए जाएं जिसमें आपके चार मार्क्स तो पक्के हो जाएं, क्योंकि इस टाइम पे टाइम आपके लिए बड़ा ज़रूरी है, रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है। रिवीजन के साथ साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि आपके पास प्रॉपर प्रैक्टिस भी होनी चाहिए, एक प्रॉपर टेस्ट सीरीज़ होनी चाहिए जो कि आपको मिल रही है ऑल स्टार टेस्ट सीरीज़ में, which is starting from February 11। ये टेस्ट सीरीज़ अगर आप एनरोल करते हैं मेरा कोड लगा के गार्गी, तो आपको मिलेगी 999 की। और इस टेस्ट सीरीज़ में आपको मिलेंगे 5 part syllabus test and 6 full syllabus test. देखो, सबसे ज़रूरी होता है कि आपके पास एक ऐसी टेस्ट सीरीज़ हो जिससे आप अपना एनालिसिस कर सके, आपको पता हो कि आप कहाँ स्टैंड करते हैं, अगर और अपने आप अपनी गलतियों को सुधार सकें। ये चीज़ें कर ली ना, लास्ट में रिवीजन कर लिया, प्रैक्टिस कर ली, मॉक टेस्ट दे लिए, टेस्ट सीरीज़ लगा ली और अपनी गलतियों को सुधार लिया, तो तुम्हारा सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। तो आज का हमारा टॉपिक जिसमें आपके चार मार्क्स बिल्कुल कंफर्म हो जाएंगे is PCR. PCR is polymerase chain reaction. अब सबसे पहली बात तो ये हमारे दिमाग में जाती है कि पीसीआर को यूज़ क्यों करा जाता है। This is a very important topic in your chapter biotechnology. Biotechnology तुम्हें पता है वैसे ही उससे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। पीसीआर एक ऐसा टॉपिक है जो बहुत बार रिपीट हो चुका है। पीसीआर को हम क्यों यूज़ करते हैं? पीसीआर को हम इसलिए यूज़ करते हैं कि मैंने जो भी डीएनए आइसोलेट करा, अब यार मुझे बहुत बार एक्सपेरिमेंट करने पड़ सकते हैं, तो बार बार डीएनए आइसोलेट करने से अच्छा है कि मैं एक बार जो डीएनए आइसोलेट करा उसकी मल्टीपल कॉपीज बना के सेव करके रख लूँ। सो बेसिकली मैं लैब कंडीशंस में डीएनए बना रही हूँ। जैसे डीएनए आपके शरीर में रेप्लिकेट होता है, डीएनए की कॉपीज बनती हैं, वैसे ही मैं लैब कंडीशन में डीएनए बना रही हूँ या एम्प्लीफिकेशन कर रही हूँ अपने जीन का या फिर डीएनए का। सो बेसिकली इसलिए हमारा पीसीआर यूज होता है। बायोटेक्नोलॉजी में हम इसको एज अ स्टेप पढ़ते हैं जहाँ पे हमें जीन ऑफ इंटरेस्ट, जो कि डीएनए हमने आइसोलेट करा था, जो जीन हमने वहाँ से निकाली, उसको मल्टीप्लाई करने के लिए, उसको एम्पलीफाई करने के लिए, उसको बहुत सारी उसकी कॉपीज बनाने के लिए हम पीसीआर यूज़ करते हैं। तो लगभग लगभग चीज़ वही हो रही है, जो तुम्हारे सेल में डीएनए रेप्लिकेट हो रहा है उसी चीज़ को हमें लैब कंडीशंस में करना है। लेकिन क्या ये इतना आसान था और किसने ये चीज़ को इन्वेंट करा, कैसे हम लैब कंडीशंस में डीएनए बना पाए? Let's take a look at that. तो ये जो आपकी टेक्निक है PCR, which is also known as polymerase chain reaction, इसको इन्वेंट करा था कैरी म्यूलिस ने इन द ईयर 1985। ठीक है जी, this is a PYQ। Now अब जो आपका एम्प्लीफिकेशन करना होता है या बहुत सारी कॉपीज बनानी है मुझे जीन ऑफ इंटरेस्ट की, जीओआई की, जो कि मैंने आइसोलेट करा है, अ, डीएनए से, तो उसके लिए मुझे पीसीआर लगाना पड़ेगा क्योंकि मुझे बहुत सारी कॉपीज़ लगा के, अ, चाहिए। मैं बार-बार वो चीज़ आइसोलेट नहीं करती रहूँगी, बार-बार वो, अ, डीएनए का आइसोलेशन नहीं करूँगी। मैंने एक बार आइसोलेशन कर लिया और मैं उसकी मल्टीपल कॉपीज़ बना के रख लूँगी। अब क्वेश्चन कहाँ से आता है? क्वेश्चन आता है रिक्वायरमेंट्स पे कि आप कैसे बनाएंगे आर्टिफिशियल कंडीशन में डीएनए को, क्या स्टेप्स होंगे, उन स्टेप्स में टेम्परेचर क्या होता है, उन स्टेप्स का रिक्वायरमेंट क्या होता है, ठीक है, and what is the sequence of the steps, कितने, अ, स्टेप्स को एक साइकिल बोला जाता है और कितने साइकिल चलने के बाद मुझे कितना डीएनए मिलेगा, ये सारी चीज़ें आपकी पूछी जाती हैं पीसीआर में। हम एक एक को कवर करेंगे डिटेल में। नाउ पहली चीज़ कि मुझे डीएनए बनाने के लिए लैब कंडीशन में क्या चीज़ें चाहिए। डीएनए बनाने के लिए मुझे लैब कंडीशन में वही चीज़ें चाहिए जो मुझे चाहिए होती हैं एक लिविंग सेल के अंदर। अगर मुझे डीएनए लिविंग सेल में बनाना है तो सबसे पहला रिक्वायरमेंट होगा डीएनए, ठीक है, I will need the DNA. तो यहाँ पे भी मुझे वो डीएनए चाहिए जिसकी मुझे मल्टीपल कॉपीज बनानी है, तो पहला रिक्वायरमेंट ये हो गया। दूसरी चीज़ मुझे चाहिए न्यूक्लियोटाइड्स, जिनसे डीएनए बना है। डीएनए इज अ पॉलीमर जो कि न्यूक्लियोटाइड से बना है, तो लिविंग सेल में भी वही चाहिए तुम्हें, लैब कंडीशन में भी वही चाहिए होगा। So I will take lot of DNTPs, चारों तरह के, क्योंकि डीएनए में चार तरह के डीएनटीपीज लगते हैं, राइट। नाइट्रोजनस बेस जो होते हैं डीएनए में चार तरह के होते हैं, तो चारों तरह के डीएनटीपीज में बहुत सारे ले लूंगी, करेक्ट। अच्छा, और जब हम डीएनए का रेप्लिकेशन करते हैं तो आपने पढ़ा है, आपने ये देखा है कि जो डीएनए पॉलीमरेज है वो प्राइमर पे जाके ही काम करता है। अगर वो डीएनए बनाना चाह रहा है तो वो बोलता है कि भाई पहले मेरे को प्राइमर लगा के दो, उसके बाद ही मैं काम करूंगा। तो यहाँ पे भी तुम्हें प्राइमर चाहिए होगा, क्योंकि मैंने जो बोला था कि चाहे लिविंग कंडीशन में हो चाहे लैब कंडीशन में हो, डीएनए तो वैसे ही बनेगा। तो यहाँ पे भी आपको बहुत सारे प्राइमर चले चाहिए होंगे, एक फॉरवर्ड के लिए, एक फॉरवर्ड, अ, रिएक्शन के लिए और एक बैकवर्ड के लिए, ठीक है जी। क्योंकि आपके दो स्ट्रैंड्स बनेंगे ना, जैसे आप पढ़ते हैं लीडिंग एंड लैगिंग स्ट्रैंड, तो यहाँ पे भी दो स्ट्रैंड्स ही बनने वाले हैं। तो हमारे पास दो प्राइमर्स होंगे। हीट स्टेबल डीएनए पॉलीमरेज, जो कि हमें टैक पॉलीमरेज मिला था, किससे? थर्मस एक्वाटिकस से मिला था, मिला था, विच इज अ आर्की बैक्टीरिया। अब देखो जैसे जैसे ये टेक्निक को हम बनाते गए ना, कुछ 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 मुश्किलें आती गई। तो मुश्किल एक ये आ रही थी कि हम पॉलीमरेज नहीं यूज़ कर पा रहे थे, डीएनए पॉलीमरेज नहीं यूज़ कर पा रहे थे, क्योंकि जो हमारा डीएनए पॉलीमरेज है वो तो काम ही नहीं करेगा इतने टेम्परेचर पे। तो हमने देखा कि एक ऐसा बैक्टीरिया है जो ऑलरेडी बहुत गरम-गरम पानी में ही रह रहा है, तो उसका डीएनए पॉलीमरेज निकाल लेते हैं, काम तो वो भी वही करेगा। So that is how we took out this Taq polymerase from Thermus aquaticus which is archaebacteria. तो टैक क्यों बोला? टी फ्रॉम थर्मस एक्वाटिकस का ए क्यू लेके हमने इसको टैक पॉलीमरेज लिख दिया।
एक और चीज़ हमें चाहिए होगी बच्चे, मैग्नीशियम आयन, क्योंकि इसके बिना तो डीएनए पॉलीमरेज काम ही नहीं करता। तो ये पांचों के पांचों आपके रिक्वायरमेंट है, लिविंग में भी और लैब कंडीशंस में भी। तो बात तो वही रही ना, रिक्वायरमेंट सेम रही। अब हम जाएंगे स्टेप्स के ऊपर। यहाँ तीन स्टेप्स होते हैं, एक साइकिल में तीन स्टेप्स होते हैं, राइट। तो पहला स्टेप, जब डीएनए का रेप्लिकेशन भी करना है तो क्या होता है, डीएनए के स्ट्रैंड को हम क्या कर देते हैं, सिंगल स्ट्रैंडेड बना देते हैं। अब यहाँ पे भी ये चैलेंज आ रहा था, ये चैलेंज आ रहा था, कैरी म्यूलिस को भी ये चैलेंज आया था कि मैं डीएनए के स्ट्रैंड को लैब कंडीशन में अलग कैसे करूं। बहुत सारी चीज़ें ट्राई करी, तो एक चीज़ सबसे सक्सेसफुल रही और वो थी टेम्परेचर बढ़ा दो। टेम्परेचर जब बढ़ता है तो डीएनए डीनेचर हो जाएगा, डीनेचर हो जाएगा तो सिंगल स्ट्रैंडेड हो जाएगा, सिंगल स्ट्रैंडेड हो जाएगा तो हमें हमारे प्राइमर्स ऐड करने की जगह मिल जाएगी। तो पहला स्टेप इज डीनेचुरेशन, जो होता है 90 टू 98 डिग्री सेल्सियस पे। इसमें हम क्या कर रहे हैं, हाइड्रोजन बॉन्ड्स तोड़ दिए, दोनों स्ट्रैंड्स के बीच में हाइड्रोजन बॉन्ड्स जो थे वो तोड़ दिए, सिंगल स्ट्रैंडेड बन गया, ठीक है। अब दूसरा स्टेप क्या होगा बच्चे, सेकंड स्टेप will be कि मुझे प्राइमर्स ऐड कर रहे हैं, बिकॉज मेरा जो पॉलीमरेज है, डीएनए पॉलीमरेज है, which in this case will say Taq polymerase है, वो तो काम ही नहीं करता बिना प्राइमर के, क्योंकि उसको एक OH ग्रुप चाहिए, ठीक है। ये थ्री प्राइम पोजीशन पे OH ग्रुप चाहिए तो बेचारा कैसे काम करेगा, उसको तुम्हें प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम प्राइमर प्रोवाइड करेंगे। मैंने क्या बोला था, फॉरवर्ड के लिए भी और बैकवर्ड के लिए भी, दोनों तरह के प्राइमर्स चाहिए होंगे ना। हम दो तरह के डीएनए के स्ट्रैंड्स बना रहे हैं, एक इस डायरेक्शन में जाएगा, एक इस डायरेक्शन में काम करेगा, करेक्ट। तो हम दोनों तरह के प्राइमर्स यहाँ पे हमारे ऐड हो जाएंगे। कब ऐड होंगे? अपने आप ऑटोमेटिकली ऐड हो जाते हैं। पीसीआर एक ऑटोमेटेड मशीन है, इतना सा मशीन होता है, उसके अंदर आपने छोटी छोटी सी ट्यूब्स होती हैं, उसके अंदर आपने डीएनए डाल दिया और ये सारा रिक्वायरमेंट डाल दिया, आपने ऑन कर दिया और भाई कि सारा का सारा प्रोसेस वो अपने आप सेट करता रहता है। अच्छा ये पहला स्टेप है, इतना टेम्परेचर, ये दूसरा स्टेप है, इतना टेम्परेचर। तो दूसरे स्टेप में प्राइमर्स आके अपने आप लग जाएंगे, बट टेम्परेचर कम करा जाता है, but that is the duty of PCR machine, वो अपने आप कर लेगा एडजस्ट टेम्परेचर को। तो ये आपका जाता है 40 टू 60 डिग्री सेल्सियस पे, जिसको हम बोलते हैं एनीलिंग। एनीलिंग का मतलब ये होता है जुड़ना। किसका जुड़ना? यहाँ कौन जुड़ रहा है? प्राइमर जुड़ रहे हैं, तो इसलिए हम इसको बोलते हैं एनीलिंग, राइट। अच्छा अब प्राइमर्स लग गए, ठीक है। अच्छा टेम्परेचर कम क्यों करा? क्योंकि बच्चों टेम्परेचर ज़्यादा करोगे तो हाइड्रोजन बॉन्ड टूट जाएंगे। यहाँ पे हमें नए हाइड्रोजन बॉन्ड बनाने हैं तो टेम्परेचर को कम करना पड़ेगा, इसलिए टेम्परेचर कम करा जाता है। चलिए जी, प्राइमर्स तो लग गए। अब तीसरे स्टेप में अब टैक पॉलीमरेज काम करेगा, क्योंकि पॉलीमरेज का क्या कंडीशन था, मुझे प्राइमर लगा के दो, मैं तभी काम कर पाऊंगा। So this is Taq polymerase. अब देखो इसने ये वाला स्ट्रैंड भी बना दिया और ये भी बना दिया, तो क्या हो गया, एम्प्लीफिकेशन हो गया, एक्सटेंशन हो गया, इसने इस स्ट्रैंड को एक्सटेंड कर दिया और इसको भी एक्सटेंड कर दिया, तो this step is known as extension या फिर एम्प्लीफिकेशन। एंड ऑब्वियसली यहाँ पे आपके न्यूक्लियोटाइड्स आके लगेंगे, तभी तो एक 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 करके डीएनए का स्ट्रैंड बनेगा। यहाँ पे भी आपके न्यूक्लियोटाइड लगते जा रहे हैं बच्चे और डीएनए का स्ट्रैंड बनता जा रहा है। तो this is the third step जहाँ पे टैक पॉलीमरेज काम करेगा और डीएनटीपीज आके जुड़ते जाएंगे because of, with the help of this polymerase, क्योंकि पॉलीमरेज ही जोड़ सकता है ना उसको, पॉलीमरेज ही पॉलीमराइजेशन करवाएगा या फिर डीएनए का फॉर्मेशन करवाएगा। And this step is known as extension या फिर एम्प्लीफिकेशन। ये uh, कितने टेम्परेचर पे होता है? यहाँ पे हम थोड़ा सा टेम्परेचर बढ़ा देते हैं, that is 70 to 75 degree Celsius. Okay, अब यहाँ पे आपका नया स्ट्रैंड बन गया डीएनए का। अब देखिए बच्चों, आपने शुरू करा था एक स्ट्रैंड से, जिसको तुमने ओपन कर दिया था, जिसको तुमने सिंगल स्ट्रैंडेड बना दिया था, तो तुम्हारे पास सिंगल स्ट्रैंडेड दो स्ट्रैंड आ गए थे। तो naturally by the end of one cycle you will get two strands, है ना, एक से दो बन जाएंगे, करेक्ट, एक से दो बन जाएंगे। इन तीनों साइकिल्स को मिला के हम बोलते हैं कि, इन तीनों स्टेप्स को मिला के हम बोलते हैं कि एक साइकिल हो गया। वी से इन तीनों को मिला के हम बोलते हैं कि एक साइकिल हो गया। पीसीआर के अंदर इस तरह के 30 साइकिल चलते हैं एक गो में, लगभग 40-45 मिनट लगता है, 30 साइकिल हो जाते हैं। 30 साइकिल के बाद जस्ट इमेजिन कितना सारा डीएनए तुम्हें मिल जाएगा, 2 raise to the power 30, हाँ, 2 raise to the power 30, just imagine, मतलब कैलकुलेट करके यहाँ लिख के जाना कि कितना बनता है। It is approximately 1 billion copies of DNA, ठीक है, अप्रॉक्सीमेटली 1 बिलियन कॉपीज बन जाती हैं आपकी डीएनए की। So that is about PCR. इस पे डायग्राम के बेसिस पे क्वेश्चन आ जाते हैं, आपको डायग्राम दे देते हैं, यहाँ पे ए बी सी लिख देंगे and then they ask you कि ये कौन सा स्टेप चल रहा है यहाँ पे। तो अब तुम्हें बिल्कुल क्लियर हो गया है, पहला स्टेप डीनेचुरेशन, दूसरा एनीलिंग, तीसरा is extension या फिर एम्प्लीफिकेशन। एक क्वेश्चन ऐसे भी आता है कि सीक्वेंस में लगाओ कि पहला स्टेप कौन सा होता है, दूसरा कौन सा होता है, तीसरा कौन सा होता है, तो वो भी तुम्हें अब पता चल चुका है। रिक्वायरमेंट्स पे भी क्वेश्चन आता है, है ना। और यस कि भाई अगर आपको आ, क्या कहते हैं, एक साइकिल के बाद नहीं, 30 साइकिल के बाद कितना डीएनए बन जाएगा, इस तरह का क्वेश्चन भी आ सकता है। एक क्वेश्चन मेरे पास भी है जो कि तुम्हें अटेम्प्ट करना पड़ेगा, जिसका आंसर तुम्हें कमेंट्स में लिखे जाना पड़ेगा, एंड that is कि ये क्वेश्चन है, अब तुम खुद पढ़ोगे, ठीक है। और अगर सेशन अच्छा लगा तो सेशन को लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट भी ज़रूर करके जाना है, so that I keep on making these videos. मैं आपको बोल रही हूँ, अगर रिस्पॉन्स मुझे अच्छा मिलेगा तो I am going to convert this into a series, नहीं मिलेगा तो फिर देखो बंद हो जाएंगी। तो मैं मिलती हूँ तुम्हें अगले वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।